जैहिन सात्यों स्वागत है आपका सेल्फ स्टेडी के लासे समिच जैन यूटूब चैनल में तो सभी सात्यों एक बार वीडियो को लाइक करने दोस्तों इस्टार्ड हो चुका है आज का ये सेशन है ना और दोस्तों जिन्होंने 2020 टेस्स सीरीज में भाग नहीं लिया है वो 2020 टेस्स सीरीज में भाग जरूर लें दोस्तों ठीक है आपको पता है गुरुबार और रभीबार को दो दिन बिलकुल दोस्तों फिरी होती है 2020 टेस्स सीरीज आप सभी के लिए है ना ये फिरी टेस सीरिज में आप कैसे भाग ले सकते हैं तो आपको क्या करना है self study classes एप डाउनलोड करना है play store में जाए सर्च करिए self study classes एप ठीक है इस एप को आप सर्च करते हो दोस्तो तो आपको app मिल जाता है और app download app download कर लेते हो तो आपको क्या होता है कि ये self study classes पर 2020 जो test series है ये आपको मिल जाती है ठीक है सब्ता में दो दिन मिल जाती है और 21 जून से निचोड कोर्स start होने बाला है दोस्तो जैसे अप किसी किसी परिक्षाओं के लिए जादा time नहीं है या आपके पास जादा time नहीं है और आप निचोड निचोड पढ़ना चाहते हैं तो दोस्तो इस course में आज ही डविशल लेले लें आप हिंदी साहित के संपूर course में 1199 में जिसमें आपको संपूर course तो करवाई जाए गा हंदी साहित का बिक यस்तुरों ने चोड़ जो material है मलाई है वो आपको दोस्तों दे दी जाएगी है ना मलाई मलाई जो एकजाम में पूछा जाता है ऐसे प्रस्णों को अपन कबर करेंगे 10 दिन में तो 21 जून से पहले अगर आपको एड़ बीसल लेना है तो आप ले सकते हैं साले 6 बजे से एक class start होगी live class ह होगी है ना इसमें पढ़कर कि आपको बहुत मंजा आएगा ठीक है अब यहाँ पर देखो दोस्तों एक जुलाई से चतुर्थ बैच start होने वाला है तीन बैच और लेड़ी चल रहे हैं चतुर्थ बैच start होने वाला है दोस्तों जिसमें आपको बिस्तरे तध्यन, टेस्ट, ट्रिक, सब कुछ करवाया जाएगा और इसी चतुर्थ बैच में आपको निचोड कोर्स मिलने वाला है है ना तो चतुर्थ बैच, टेस्ट बी, ट्रिक बी, लाइब किलास, रिकॉर्डेट कोर्स, डाउट, सेसन, किलियर वाला है ना इस सारी चीज़ें दोस्तों यहाँ पर आपको मिलने वाली हैं तो सभी लोग वीडियो को लाइक जरू कर दें और दोस्तों अपने मित्रों तक सेयर कर हैंगे दोस्तों है ना आजाईए जल्दी से आज का आपका पहला प्रशना आपकी स्क्रीन पर है हिंदी साहित के आरम भेकाल को आचार रामचन सुकल ने क्या कहा है पहला कोस्चन है अच्छा कोस्चन है सबसे बनेगा सरल कोस्चन है जल्दी से आपको बताना है फिर दोस जरूर पूछा जाता है तो जल्दी से बता दो हिंदी साहित के आरंभिक काल को आचार रामचन सुखल ने क्या नाम दिया है फटापट से आपको दोस्तों कमेंट में लिखना है क्या नाम दिया है आदी काल नाम दिया है चारण काल नाम दिया है बीर गाता काल या फिर सिद् पर answer बना है कि sir हिंदी साहित के आरमभिक काल को जो नाम दिया है रामचन सुखले ने वो कौन सा नाम दिया है आपका उत्तर बिल्कुल शही है या बीर गाथा काल ठीक है बिल्कुल शही है लेकिन दोस्तो अगर आपसे कभी option पूछा जाए कि हिंदी साहित का जो प्रथम काल है या जो आदी काल है उसको आरंभेक काल नाम किस ने दिया तो आरंभेक काल अगर पूछ लिया जाए कभी तो आपको क्या लगाना है मिस्र बंदू ठीक है और कभी आपसे प्रारंभेक काल नाम पूछ लिया ज और आरंभिक काल पूछा जाए तो मिस्तर बंदू है ना आदी काल पूछा जाए कि आदी काल को आदी काल की संग्या किस ने दी तो हजारी पर साथ दुवे दी ठीक है चारण काल किस ने कहा तो राम कुमार बर्मा और गिरियरसन ने ठीक है सिद्ध सामंत काल किस ने कहा तो आप क्या बताओगे राहुल सांकृत्यायने तो अपने पास एक क्वेस्चन आया था नार्मल से एक क्वेस्चन की बदले दोस्तों हमने छे क्वेस्चन को यहां पर कबर कर लिया छे प्रस्णों को कबर कर लिया जो कि आपको बिलकुल सही था अंगला क्वेस्चन आपकी स्क कौनसा नहीं है चंद बर्धाई नाम देओ, जगने कियाफिर मधू कर यनकी प्रशन किरमाँ का आपका two, और two में आपको चेन करना है, आसान question है, सरल question है दोस्तो बीर गाता काल के कभी आपको पता है अब आपको बताना है कि बीर गाता काल का कभी कौन सा नहीं है कौन सा नहीं है बताईए जल्दी से चंद बर्दाई नाम देओ जगने किया फिर मधुकर बहुत सारे लोगों को पता है अब देखते हैं कौन-कौन सही उत्तर बताते हैं कौन-कौन इसमें डाउट्स में चले जाते हैं लेकिन लगभक सभी लोगों ने बिलकुल सही तीर निसाने परमारा है बोले सर अगर आपने ये उत्तर पूचा है तो हम नाम देओ लगाएंगे नाम देओ यानि कि आपका ज सह लिखा बोले सर जैमयंक जस्चंद्री का लिखा एक गरंत ठीक है तो नाम देओ यानि की बी नम्मर आपका बिलकुल शही हो जाएगा और आपका आंसर भी बिलकुल शही है बहुत वड़ी आंसर अंगला कॉस्चन बीर गाता काल के सर्बस्रेष्ट कभी माने जाते हैं तो कौन माने जाते हैं बीर गाता काल के सर्बस्रेष्ट कभी कौन माने जाते हैं जल्दी बताओ सर्बस्रेष्ट कभी बताना है इनमे से बीर गाता काल के तो इस सारे के सारे कभी है लेकिन सर्बस्रेष्ट कभी कौन माने जाते हैं प्रश्न किरमांग तीन का उत्तर आप को बताएना है और दोस्तो सर्ब्सृष्ट मतलब क्या कहोंगे पुर्भ सर्ब्सिष्ट तो उसे कहेंगे जो जिसने महाकाब लिखा हो है ना जिसने कुछ दोस्त तो किया हो आद्धिकाल में जिसका नाम चलता हो तो यहाँ पर आपका बिल्कुल सही आंसर चला जाएगा अगर इस प्रकार से question सर्बस्रिष्ट अगर आपसे पूछा जाए तो सर्बस्रिष्ट कभी दोस्तों चंद बरदाई चंद बरदाई कहलाएंगे ये नम्मर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा ठीक है बाकी जगने दलपती बिजए बिद्यापती ये भी आदिकाल के कभी है लेकिन सर्बस्रिष्ट की बात आई है तो आपको चंद बरदाई लगाना है जो आपका बिल्कुल सही आंसर हो जाएगा सबी लोग बिल्कुल है ना कसके उत्तर लगा रहा है कसके अंगला कॉस्चन प्रत्विराज रासों की रचनाकार कौन है प्रत्विराज रासों की रचनाकार कौन है सरल कॉस्चन बहुत आसान कॉस्चन सभी से बनेगा प्रत्विराज रासों की रचनाकार कौन है प्रतिबी राज रासों के रचनाकार कौन है जैदियो चंद बरदाई जगनेक या फिर बिध्यापती और आपने बिलकुल सही ने बताया है कि सर चंद बरदाई में टिक कर दो है ना टिक कर दिया बी नम्मर आपका बिलकुल सही हो जाएगा बहुत बढ़ गया है ना अंगल कभीर दास की भासा आपको बताना है कि कभीर दास जी है दोस्तों है ना और कभीर दास ने जो समाज को भटका रहा है है ना जो दोस्तों उसके बाद अगर एक क्वेस्चन और हम आपसे पूछेंगे अभी कभीर दास का आपको बताना है क्यूंकि दोस्तों अपन पढ़ ल तो अपन क्या पढ़ते हैं नागर्जुन क्या पढ़ते हैं आधने काल के कभी नागर्जुन है ना आधने काल के कभीर नागर्जुन आधने काल की मीरा महादेवी बर्मा और यहां पर कभीर की भासा पूछी तो आपने लगा दिया साधुकडी क्या है साधुकडी बहुत ब बता पाते हैं कबीर की भासा को साधुक्डी भासा किस ने कहा है कौन-कौन बताते कौन-कौन डाउट्स फिल करते इस कॉस्चन में क्यूंकि डाउट्स वाला कॉस्चन है बताईए कौन-कौन बता रहा है कबीर की भासा को साधुक्डी किस ने कहा बताओ हाँ शादुकडी किस ने कहा जल्दी जल्दी से बताईए कबीर की भासा को शादुकडी किस ने कहा बढ़िया कॉस्चन है डाउट्स वाला कॉस्चन है और बहुत सारे लोग डाउट्स इसी में रहते हैं किस में रहते हैं एक तो स्याम सुंदर दास में और राम चंदर सुकल में तो आपको याद रखना है दोस्तों कि ये जो साधुकडी कहा कबूर की भासा को वो किस ने कहा राम चंदर शुकल ने और अगर यहीं आपसे पूच लिया जाता कि कबिर की भासा को पंच मेल खिचडी और खिचडी घर में बनती है तो कैसी बनती है बुली सर बड़ी पर आ रहा है बताईए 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 बहुत अच्छी पंक्ती है सभी लोग बताईए ये आपकी पंक्ती है दोस्तो इन पंक्तियों को आपको चेन करना है चेन करिए और बिलकुल सभी लोग सोच सोच के उत्तर बता रहे हैं आज तो कुछ है खाकर आए हैं कट कटान कपी कुंजर भारी दोबुज दंड तमक महायवारी है ना यहाँ पर क्या उत्तर हो जाएगा तुलिस्टी दास यानि की ए नंबर ये नंबर आपका बिलकुल चाही है ये जो पंक्ती है ये पंक्ती है तुलिस्टी दास की ठीक है तुलिस्टी दास चंदन घिसें तलक देतरग भी रहना तुलिस्टी दास जी को पढ़ा है बहुत बढ़िया अंगला कोस्चन देख लेते हैं अंगला कोस्चन है नयन जो देखा कमल सा निरमल नीर सरीर और हसत जो देखा हंसवा दसन जोती नगहीर नयन जो देखा कमल सा बताईए जल्दीशे साथ का आंसर आपको बताना है बताईए तुलशी दास की ये पंक्ती है जैसंकर की पंक्ती है जाई सी किया कभी बोले कमल सा नयन देखकर बुलिसर प्रेम के भाव आ गए कैसे भाव आ गए प्रेम के भाव और प्रेम के भाव किस काबधारा में आते हैं पताइए किस काबधारा में किस काबधारा कौन सी वो काबधारा है जिसमें दोस्तो है ना प्रेम की महत्ता को सूपी काबधारा में सुईकार किया गया लेकिन आपको याद करना है कि नयन जो देखा कमल सा बुलिसर नयन जो देखा कमल सा और बुलिसर प्रेम उमड गया प्रेम और प्रेम की बात कौन करेंगे यहां पर जायसी करेंगे क्योंकि सूपी काबधारा में आपको पता है इस्तुवर से मिलने के लिए करे, तो इस्तुवर की इस किलास में भी आ जाएंगे, साख्षाथ, बोले बताओ बिटा कौन से एक्जाम को पास करना, बोले जादाने TGT PGT, हैना कल्यान हो जाएगा, गुरुप का, हैना ऐसी भक्ती करना है, ये जाइसी जी माने जाते हैं, ज जाइसी मलिक मुहम्मद जाइसी पदमाबत इनका गरंते दोस्तो महा काब है पदमाबत प्रिथम प्रमानिक महा काब माना जाता है और सिवा बाबनी की रचनाकार कौन है सिवा बाबनी की रचनाकार इतना सरल कोस्चन पूछ लिया गया सिवा बाबनी बताईए आपको पता ह दोस्तो है ना प्रिसस्ती परक प्रिसस्ती परक बताना है प्रिसस्ती परक जो रचनाय की है वो किसने की है एक क्वेस्चन ऐसा भी आता है है ना तो आपका पता होगा प्रिसस्ती परक प्रिसस्ती परक का अर्थ समझते हो सभी लोग की नहीं समझते प्रिसस्ती परक क्या हो सिवाबाबनी के रिचनाकार है भूषं भूषं आपको याद रख देना और दोस्तो भूषं ए प्रसर्श्ती परक काप Dean और आ उन्हों ने क्या है यहाँ पर आपका बी नमबर भूषं जी बिल्कुल सही हो जाएगा अंगला कोईस्ट अनमर्ण नर्की और नर्नील की गतिये की कर जोए जेतो नीचो हे चले तेतो उचो होए पंक्ती किसकी है नर्की और नर्नील की गतिये की कर जोए पंक्ती बताना है ये पंक्ती कौन सी है किसकी पंक्ती है दोस्तों जब तक दो तिन क्वेस्चन यहां से आपके बनेंगे जो हम आप से पूछेंगे बताइए नर्की और नर्नील की गतिये के कर जोए जे तो नीचो है चले ते तो उचो होए बताइए जल्दी से पंक्ती के रचनाकार कौन है पंक्ती के रचनाकार आपको बताना है और शबी लोग अटक रहे हैं क्या नहीं अटक रहे हैं सही सही बता रहे हैं औ और आपको पता है इन्होंने गरंत लिखा कौनसा बिहारी सस्ताई इन्होंने कौनसा गरंत लिखा बिहारी सस्ताई बिहारी सस्ताई मुक्तक काब है दोस्तों क्या है मुक्तक काब है बिहारी सस्ताई याद रख लेना और आपका यहां पर आपका हो जाएगा दोस्तों कौनस सी नम्मर हो जाएगा सी जो आपने बताया वो बिलकुर साही बताया है अंगले कॉश्चन की और हम बढ़ेंगे अंगला प्रश्न आपको बताना है बिहारी लाल आपका बिलकुर साही हो जाता है ठीक है प्रहारी दोस्तों रीती सिद्ध काब धारा के कभी हैं ये भी कई बार question पूछा गया है कि निमने मैंसे बताईए कौन सा रीती सिद्ध काब धारा के कभी हैं कौन बिहारी जी रीती सिद्ध काब धारा के कभी माने जात मेत्रिशन गुप्त हर्योद या फिर जैसंकर पिरसाद की सकीबे मुझसे कहकर जाते जिन भी सात्यों को कोर्स में अड़ीसन लेना है दूसरा नमबर मेरा चालू है बासट त्रेसट वाला उस पर आप वाट्स अप पर मेसेज कर सकते हैं नीचे नमबर चला है दूसरा वाला अभी वो जो मेरा पहला बाला नमबर था वो दोस्तों बंद हो गया है दूसरा नमबर चालू है आप उस पर मुझे वाट्स अप पर मेसेज कर सकते हैं इंस्टाग्राम से भी जोड़ सकते हैं आप हमसे सुमिछ जैन सेल्प इस्टडी के लासे सर्च कर सकते हैं फेसबुक गुप्त कब हुआ था इनका जन्म जल्दी से बताईए मैतली सर्ण गुप्त का जन्म कब हुआ था इतना अच्छा कोस्चन आपको आया राष्ट कभी मैतली सर्ण गुप्त है भारत भारती इनकी रचना दोस्तों 1912 1912 की प्रिसिद्धी के कारण इन्ही राष्ट कभी की पादी दीती किस ने महतमा गांधी ने लेकिन आपको इनका जन्म बताना धा जल्दी बताओ जन्म कब हुआ था जबी लोग बताएंगे उत्तर क्या हो जाएगा है ना मेतली स्रणगुप्त का जन्म आपको बताना है जब तक अंगला क्विश्चन आपकी स्क्रीन पर है हिंदी कविता को चन्दो की पर्दी से मुक्त कराने बाले कौन थे जल्दी से आपको बताना है और बिल्कुल सही आंसर आया है आपका किसर अथारा सो चैसी में जन्म हुआ था मैं अतली स्रंगोप्त का चरगाउं जिला ज्हासी में बहुत बड़ी आंसर हिंदी कविता को चंदों की परधी से मुक्त कराने बाले कौन थे ए आंसर आपको चेन करना है बहुत बड़ी आज यहां पर प्रशन आप से पूचा गया है अच्छा आंसर सभी लोगों ने बताया है सभी लोग लाइक जरू कर देना दोस्तों मेरा जो गुरूप है DSSB वाला वो दोस्तों उसमें आपकी लिंक आएगी है ना टेलीग्राम में आपकी लिंक आएगी तो टेलीग्राम में देखना अभी बाट्सप पर आपकी लिंक नहीं आ रही है ठीक है तो सभी साती अपना जो सेल्प स्टेडी किलासेस एफ है उस पर दोस्तों क्या सूर कांतर पाठी निराला कब हुआ था निराला का जन में निराला का जन में भी आपको पता होनी चाहिए कब हुआ था भाईया निराला का जन में जल्दी से बता दो यहां पर आपके बता रहे हैं दोस्तों यहां पर निराला का जन में जब तक आपको बताना है 21 जून से दोस्तों निचोड किलास से स्टार्ड होने वाली है पैड कोर्स में जो आपके लिए बिल्कुल मलाई देगा निचोड निचोड देगा जो हमेथा एकजाम मैं रो thirty फीजाम पूछे जाते हैं कि सर अगर तितली की बात करोगे, तो ये तितली क्या है, तितली क्या है, बुलिसर ये जैसंकर परसाद की रचना, इसकी बिधा क्या है, बुलिसर ये बिधा इसकी क्या है, उपन्यास है ये, है ना, और कौन-कौन से उपन्यास है, जैसंकर परसाद ने तीन उपन्यास लेकि ना है दोस्तों एक मैं और बता दे रहा हूं कि इनका एक अधूरा उपन्यास भी है है ना बहुत बढ़ या अंसर बताया आप लोगों ने कि सर इनके तीन उपन्यासों की अगर आप बात करोगे तो सबसे पहले कंकाल है ना कंकाल तितली तितली भी आपको याद रख लिए तितली और दोस्तों इनका एक अधूरा उपन्यास था जिसका नाम था इराबती इसका अधूरा उपन्यास कौन सा था इराबती है ना तो तितली किसकी रचना है जैसंकर पिरसाद का उपन्यास है और इन्होंने कुल मिला के तीन उपन्यास लेकिये हैं जिनने आपको पढ लिए अंगला कोस्चन अतीत के चलचितर की रचेता कौन है अच्छा कोस्चन है अतीत के चलचितर कई बार कोस्चन पूछा गया जैसंकर परसाद है शूरकांतर पाठी निराला है महादेवी बर्मा है या फिर सुमित्रा नंदन पंत है अतीत के चलचितर की रचेता कौन है जैसंकर पिरसाद, शूरकांतित्र पाठी निराला, महादेवी बर्मा, या फिर सुमित्रा नंदन पंत, जल्दी से आपको चैन करना है, वीडियो को लाइक जरू करेंगे दोस्तों, फटा पट से लाइक जरू करना है आपको, और जुड़े रहना है, और हमारे जितने भी प चैन करना है, तो आपने बिलकुल सही आंसर बताया, महादेवी बर्मा, अब महादेवी बर्मा का जब नाम आता है, तो इनकी एक दोस्तों रचना है, यामा काब्ब संग्रह, के लिए 1882 में इने जान पीट पुरुषकार मिल गया, लेकिन हम इनका जन में नहीं बताएंग कब हुआ, ये सभी लोग आंसर कमेंट में लिखेंगे, जल्दी से बताएंगे, अतीत के चल्चितर के रचेता कौन है, अतीत के चल्चितर के रचेता दोस्तों जो रचना है, ये महादेवी बर्मा की है, लगबग सभी लोगों को पता है, महादेवी बर्मा की रचना है, इनका जन्म कब हुआ था, फटाक से कमेंट में लेकिया, आपने सही बता दिया है, 1907, very good, पल्लाव की रचेता को आने है, पल्लाव की रचनाकार आपको बताना है, पल्लाव एक किसकी रचनाकार को आने है, इसे कई कोश्चन है जिनको आपको बार-बार रिपीट करके है और मैंने कई बार आपको याद करवाया है कि सर जो पल्लव रचना है जो पल्लव रचना है इसे क्या कहा जाता है इसका रचनाकाल क्या है पल्लव का रचनाकाल क्या है तो 1928 इसका रचनाकाल है ये भी आपको पता होनी चाहिए और पल्लव के रचेता कौन है ये लेकिन आ क्योंने कोर्स में एड़ीसन नहीं लिया एक जुलाई से नया बैच आपको चैन करना है और बढ़िया क्वेस्चन है और उत्तर आपने बिल्कुल सही बताया किसर अगर लगाना ही तो निराला लगा दो चाया बात का मैनी फैस्टो चाया बात का गोशना पत्रे से कहा जाता ह किसको आपको याद करना है और इसी प्रकार से आपके क्वेस्चन का आंसर हो जाएगा सुमित्रा नंदन पंत बात करें इनके जन्म की तो इनका जन्म हुआ था दोस्तो उननीस तो इस वी में इनका जन्म हुआ था जो आपको बिल्कुल भी नहीं भूला है उननीस तो इस तो आपको बताना है जैसंकर पिरसाद, महाभी पिरसाद दुवेदी, राम चंदर सुकले, या फिर हरियोद, चिंता मनी की रचनाकार कौन माने जाते हैं, जल्दी से आपका कमेंट आना चाहिए, वीडियो को सभी लोग लाइक जरू करेंगे दोस्तों, और अपने मित्रों तक एक बार सेयर कर दो, अपने जितने भी मित्र हैं दोस्तों और जो पैड़ वारे हमारे साथी हैं, पैड़ वाले सभी साथी अपने गुरूप में बता दें, कि अभी बाट्सप पर लिंक नहीं आएगी, आप अपने एप में देखी, अपने जितने भी मित्र हैं, एप म महाभी पर साथ दोवेदी राम चंद्र सोकल और तीसरा है दोस्तो हरियोद इन में से आपको चैन करना है और उत्तर चैन करना है सबी लोग आइसर बताएंगे कि चिंता मनी की रचेता कौन है वीडियो को एक बार लाइक और सेर सबी लोग कर देंगे उत्तर आपका क्या हो ज हमारा उत्तर हो जाएगा चिंता मनी की रचेता जो है वो राम चंद्र सोकले हैं राम चंद्र सोकले प्लीज बाद में करना कौल ठीक है यहाँ पर राम चंद्र सोकले आपका सी नमर बिलकुल सही हो जाएगा ठीक है चिंता मनी की रचेता राम चंद्र सोकले सी नमर आपका बिल्कोर सही हो जाएगा अंगले question की और हम बढ़ेंगे अंगला question आपको बताना है जन्मे जय का नाग यग्य किसकी किरती है जल्दी से आपको चैन करना है आपका उत्तर क्या हो जाएगा सेट गोविंद दास जैसंकरपरसाद लच्मी नारानलाल या फिर दोस्तो सेट नांग आ गया नांग और नांग तु कहां पढ़ा नांग कहां पढ़ा बुलि सर ये पढ़ा है कहां पढ़ा है नांग बुलि सर ये पढ़ा है ठीक है ये पढ़ा है कहां पर गले में पढ़ा है गले में है ना संकरजी के गले में तो जन्मे जय का नांग यग्य संकरजी क का ये नाटक माना जाता है और आपका जो बी नंबर है वो बिलकुल सही है बी नंबर आपका जैसंकर पर साथ की अगर बात करें दोस्तों इनका जन्म हुआ था 1889 में कब हुआ था 1889 बोले सर जैसंकर को सीस नबासी सीस नबासी करते ना आप लोग नबासी नबासी तो क्या हो जाएगा नबासी 1889 ठीक है अंगला क्वेस्चन हम दीवानों की क्या हस्ती है आज यहां कल बहां चले मस्ती का आलम साथ चला हम धूल उडाते जहां चले पंक्ति के रचेता कौन है पंक्ति के रचना क दीबाना तेरा आया सभी लोगों ने दीबाना तेरा आया सभी ने सुना होगा भाईया और बोले सर हम तो किसके दीवाने हैं किसके दीवाने हैं भगते हैं हम तो भगते हैं हम तो दीवाने हैं हमें तो दिन रात भगबती की भगती दिखती है है ना किसकी भगती दिखती है बोले सर भगबती की भगती दिखती है हम तो दीवाने हैं हम तो भगते हैं है ना भगते हैं यानि कि आपका जो बी नम्मर है ये दीवाने तो दीवानों को पकड़ लेना और दीवानों से भगबती चरण बर्मा हम तो भगबती के दीवाने बोले सर बी नम्मर आपका बिलक कथा लेकिन यहां सबसे पहले आपनी आत्मकथा किसने लिखी यह आपको बताना है और यहां पर स्याम सुंदर दास सेट गोबंदिद दास यह आपको बताना है उत्तर क्या हो निम्न मैसे सबसे पहले अपनी आत्म कता हिंदी में किस ने लिखी हिंदी में किस ने लिखी अठारा का अंसर और हिंदी में किस ने लिखी ये आप से पूछा है तब आपने उत्तर लगाया है राजंदर पिरसाद वेरी गूड यहां पर निम्न लिखे तो मैसे पूछा इसल जल्दी जल्दी बताईए बहुत अच्छा कोस्चन एक कोस्चन आया हुआ भी है एकजाम में कई बार आया है लोग कन्फ्यूज हो जाते धारना बना लेते कि हिंदी की प्रथम आत्मकता तो वो है कई लोग कई स्टुडेंट बोलने लगते बोले सरसत्तिकी खोज है लेकिन आपको पता होनी चाहिए कि हिंदी की प्रथम जो आत्मकता है वो कौनसी है अर्द कथानक मानी जाती है प्राचीन आत्मकता मानी जाती है लेकिन हिंदी की प्रथम प्राचीन आत्मकता मैंने आत्मकता को बहुत अच्छे से पढ़ाया है है अब ये पंजाब मास्टर कडर में एक कॉस्चन आया तो जो डाउट्स वाला कॉस्चन था बहुत सारे लोग गलत करके आयती सी प्रतम आत्म कथा को ले करके मैंने बहुत अच्छे से बताए आपको हिंदी की प्रतम आत्म कथा को ले करके कि कॉस्चन अगर इस प्रकार से आये तो यह उत्तर होगा इस प्र दूद और आखों में पानी बताईए अबला जीबन हाए तुमारी यही कहानी आचल में है दूद और आखों में पानी बताईए यह किसकी पंक्ती है यह किसकी है कामाईनी साकेत यह सुधरा या फिर आशू बताईए जल्दी बताओ अबला जीबन हाए तुमारी यही कहानी और आचल में हैं दूद, आखों में पानी, जल्दी से आपको बताना है उत्तर आपका क्या हो जाएगा, उत्तर क्या हो जाएगा, का माईनी साकेत यसोधरा या फिर आशू, ये पंक्ती किसकी है, अबला जीबन हाई तुमारी यही कहानी, और आपने बिल्कुर सही आंसर बत रखते न, और यसोधरा की रचनाकार कौन है, बोला इसकी रचनाकार तो मैतली स्रनगोप्त है, ये सोधरा है खन्द काब है, आपको पता है सर्वं सबसे जादा प्रबंद काब लिखे हैं, सबसे जादा प्रबंद काब लखे मैं अत्रीश नंगुप्त ने सबी लोगों को पता है और ये अबला जीवन हाए यसो धरा से ली गई पंक्ती है लगबक सबी लोगों को पता है हिमालाय के आंगन में उसे प्रथम किरणों का देव पहार उसा ने हसा भी बादन किया और पहनाया हीरे का हार पंक्ती के रचेता कौन है पंक्ती के रचेता बताना है हिमालाए के आंगन में उसे प्रथम किरणों का देव पहार मैंने कई बार आपको बताया एक दो सिंत कुमार की गजल है कि मेरे सीने में ना सही तेरे सीने में और तेरे सीने में ना सही किसी और के सीने में है ना है कहीं भी आग लेकिन आग जलनी चाहिए इस हमालय से कोई गंगा निकलनी चाहिए ऐसा है कि हमालय की आंगन में उसे प्रतम करणों का देव पहार उसा ने हसा भी बादन किया और पह मंजा आगया बोली सर जैसंकर पिरसाद हैं जैसंकर पिरसाद का नाम ले लिया बोली सर मंजा आगया दो क्वेस्चन हर एक्जाम में जैसंकर पिरसाद से मिल जाते हैं इनका जन्मे अठारा सो नवासी है ना जैसंकर पिरसाद नाटक कार के रूप में प्रसिद्ध हैं दोस् किससे संबंदित होती हैं आंचलिक रचनाएं किससे संबंदित होती हैं वीडियो को लाइक जरू करना है दोस्तों अपने मित्रों तक सेयर करती रहें सेल्फ स्टड़ी कलासे से अप से जोड़ जाएं और हमेशा दोस्तों अभ्यास करें है ना क्यूंकि आपको पता है सपता हमें दो दिन टेस्ट कराए जाते हैं आपको बिलकुल फिरी में 2020 टेस्टी रिज है ना आंचलेक रचनाए किस से सम्बंदित होती हैं देश बिसेश स सम्बंदित होती हैं लोक बिसेश से सम्बंदित होती हैं छेत्र बिसेश से या फिर जाती बिसेश से सम्बंदित होती हैं 21 का आंसर आपको चैन करना है और सभी लोग आंसर बता रहा है कि सर आंचलेक उपन्यास की बात कर रहे क्या आप मैंने कहा हाँ जैसे आंचलेक उप नियास माना जाता है लेकिन अंचले के रचनाएं आपको पता है तो ये दोस्तों किस्ते संबंदित होती है छेत्र बिसेश छेत्र यानि की अंचल अपन बोलते कि हमारे अंचल में जरूरा ना है ना हमारे अंचल में तो ये छेत्र बिसेश यानि की याद रख ले ना आपको पता है उसने कहा था अपने एक दोस्तों कहानी पड़ी होगी है ना उसने कहा था लहना सी बोले तेरी कुमडाई हो गई है ना यासी वोते हैं कुमडाई या कुडमाई या कुमडाई इस प्रकार से उसने कहा था कभी पढ़ना चंदर दोस्तों चंदरधर सर्मा गुलेरी ज की कहानी यहाँ पर तो ख्यार आंचले का आप से पूछा गया तो छेतर विसेश से हो गया मेला आचल रिणु जी का ए प्रता मांचले को पन्यास कार भी पन्यास भी हो गया बिलकोर राइट आंसर बहुत बढ़िया निर्गोन भक्तिकार का प्रमुक कभी कौन है निर्गोन दो काब धाराओं में बटी, सबसे पहले तो ये सगोण और निर्गोण में, फिर सगोण भी दो काब में बट गई और निर्गोण भी दो काब धाराओं में बट गई, ये अलग-अलग प्रकार से बटी, लेकिन आपको पता होगा कि निर्गोण भक्ती काब का प्रमुख कभ कभीरदास कुवन मान जाते हैं कभीरदास मान जाती है और छी नमर मान आपका बिलकुल सही हो जाएगा हैना अंगला question आ रहा है स्क्रीन पर स्रद्धा किस कृती की नाय का है बहुत बढ़ी आंशर कई बार आप से पूचा गया कामाईनी की है पी साकेत की है जल्दी से बताओ इस एप किस किसने नहीं डाउनलूड किया एप को जरूर डाउनलोड करें मित्रोह आपके लिए बहुत सारी चीज़ें की जा रही है एक तो सबसे सस्ता, सबसे सुन्दर, सबसे अच्छा कोर्स लांच किया गया, जहाँ पर trick से भी, जहाँ पर बिस्तृत भी, टेस्थ भी, ट्रिक भी, लाइब कलासे भी, सब कुछ और स्रद्दा किस tensorthटी की नाइका है, यह ना, यहां पर आपका उत्त्र हो जाएगा, बोरी सर्थ कामाइनी लगा दो, कामाइनी लगा दो, मैंने कामाइनी को लगा दिया, आपने बताया सर्थ इसका रचनाकार और लिख दो 1935, मैंने लिख दिया 1935, बुलिसर इसके 15 सर्ग और लिख दो कि इसमें 15 सर्ग हैं मैंने बो भी लिख दिया बुलिसर ये जो कामाईनी है इसे महाकाब कहा जाता है मैंने बो भी लिख दिया महाकाब है बुलिसर ये जो कामाईनी है जैसंकर पिरसाद के कामना नाटक पर आधारित है मैंने बोबी लिख दिया कामाईनी और कामाईनी की रचनाकार बोली सर जैसंकर पिरसाद और लिख दो तो मैंने जैसंकर पिरसाद और लिख दिया की कामाईनी की रचनाकार जैसंकर पिरसाद है कामाईनी का रचनाकार 1935 है 15 सरग है इसका प्रिथम सर्ग बोलीसर चिंता से स्टार्ड होता है और आनंद पे खतम होता है earrings की प्रिथम सर्ग चिंता और अंतिम सर्ग कौन सा? बोलीसर आनंद लगा दो और आनंद से अपनी किलास भी यहां पर चल रही है सभी लोगों को एक बार लाइक करना है अपने मित्रों तक और सेल्फ इस्टेडी के लासे से एप से जुड़ जाएं मस्ती करें और मस्ती से पढ़ें ठीक है तरुबर फल नहीं खात है सरवर पियाहिना पान प्रस्तुत पंक्ती के रचेता कौन है हाँ जल्दी बताओ फटा पट से बताना है उत्तर क्या हो जाएगा तरुबर फल नहीं खात है सरवर पियाहिना पान और उत्तर आपका कौन हो जाएगा ये पंक्ती जो है ये पंक्ती किसकी है जल्दी बताइए उत्तर क्या हो जाएगा तरुबर फल नहीं खात है और सरवर 24 का answer और 24 का answer आपका क्या हो जाएगा है ना जल्ली बताइए ठीक है हाँ यहां पर आपको तरवर फल नहीं खात है सरवर पिया ही ना पान प्रस्तोत पंक्ती के रचिता और प्रस्तोत पंक्ती के रचिता कौन है पुरे सर रहीम दास लगा दो रहीम दास में आप टिक करोगे तो मज़ा आ जाएगा ये नम्मर आपका बिल्कूर सही हो जाएगा है ना ये हो जाएगा सही और ये जो रस्खान है रस्खान है ना तो ये रस्खान के बारे में कौन सी ऐसी पंक्ती है दोस्तों जो बहुत पिरसिद्ध है आपको बताना है कौन सी ऐसी पंक्ती है जो भारत पूछा जाता है है ना उम양ेने कहा कार भी बता देना कौन सा है इसमीं है ना एक कैई बार आपने देखा होगा जनम से बच्चपन से पढ़ते आ रहे हैं तो बताइए तरण तनूजातत तमाल तरवर बहु छै एनके रचेता कौण है रचेता कौन है इस पंक्ति के रभारतेंदू है क्या रामधारी से दिनकर है माखला चुत्रवेदिया फिर राम नरेश्टर पाटी कौन है इस पंक्ती के रचेता है ना और 21 जून से 21 जून से भाईया आपकी निचोड किलास स्टार्ट होने वाले कोई भी पैड मेंबर इसको मिस नहीं करेगा जितने भी हमारे साथी पैड कोर्स से जुड़े हैं उनके लिए स्पेशल 21 जून से 10 दिन तक आपके लिए निचोड कोर्स कंप्लीट किया जाएगा है ना ताकि आपको जितना भी है वो रिवाईज हो जाएगा और जितनी भी मलाई है हिंदी साहित की वो मलाई आपको मिल जाएगी मलाई मलाई है ना किस को सबी को खाना होगा बोली सर मलाई की वो चर्चा मत करो जीम में पानी आगया होगा कुछ लोग का तो है ना तो तरन तनूजा तर्टमाल बर बहुचाए भारतेंदु जी की ये पंक्ती है है ना और बोली सर अलंकार की पूछोगे तो इसमें अनुपरास अलंकार है ठीक है very good रामधारी से दिनकर का जन्म कब हुआ था जल्दी से बताओ दिनकर जी को अपन पढ़ते बहुत बढ़ गया तरीके से मुवरिसर हुंकार भनना है तो दिन में भरो अगर कुरू छेत्र में जाना है तो दिन में जाओ रात में पिटके आओगे रात में नहीं जाना क्योंकि देखेगा नहीं दिन में जाना है कुरू छेत्र में उंकार भनना है तो दिन में भरोगे नहीं तो रात में पिट जाओगे रात में नहीं भननना है ठीक है यहाँ पर आपको बताना है तरन तनूजय तर्वर्द ये तो हो गए आपका रामधारी से दिनकर बताना है आपको जल्दी बताओ दिनकर्जी का जन्म कब हुआ था साथियो फटा-पड़ से उत्तर बताना है और इसी प्रकार से पढ़ती रहना है अभ्यास जब आपका बहुत अच्छ आठ बोले आठ है ना इसको याद रखते ना आठ दिन है ना ठीक है बहुत बढ़िया इसी प्रकार से सभी लोग अध्यन करते रहें वीडियो को लाइक करते रहें अपने मित्रों तक सेयर करते रहें यह जो 2020 टेस्ट सीरिज है आपकी इसमें जरूर आपको भाग लेना है ज उन सातियों के लिए दोस्तो हर रभी बार और गुरुबार और गुरुबार को यह 2020 टेस्ट सीरिज लांच की गई और 2020 टेस्ट सीरिज आपको एब पर मिल जाएगी सेलफ इश्टेडि किलास एस एब पर ठीक है और जिन भी सातियों को दोस्तो यह निचोड़ किलास मे पूछे जाते हैं उन पर चर्चा होनी है 21 जून से 21 जून से 10 दिन लगातार इस पर चर्चा होगी है ना तो जिन भी साथ यो कोर्स में 80 से ले ना 1199 में आज ही 80 से ले सकते हैं और दोस्तों एक जुलाई से नया बैच स्टार्ड होगा यानि कि फिर उसे उसको दोस्तों नय बैच में फिर से लाया जाएगा है ना अपने यहां यह नहीं चलता है कि पुराना स्टूडेंट है तो उसको नय बैच में सामिल नहीं किया जाए पुराना स्टूडेंट भी आओ पढ़ो क्योंकि यहां तो सिर्फ पपन को क्या करना ऐसा नहीं है कि भाई आप फस्ट बै और जल्दी जल्दी से अध्यन करें, लाइक करें, अपने मित्रों तक सेयर करें, सेल्फ स्टेडी किलासे से अप से जुड़ जाएं, जितना बनेगा करता रहूंगा, आंगे बढ़ते रही आप लोग, और हमेशा नरंतर आप लोगों के लिए मैं लगा हूँ, बिल्कुल, ठीक है, इसी प्रकार से, बहुत बढ़िया सभी शातियों को धन्वाद और वीडियो को लाइक और सेयर जरू करना है, इसी प्रकार से लगे रहना है, और लगे रहें, अध्यन करते रहें, ठीक है, अनिरुद्ध जी, पूनम जी, कार्तिक जी, ठीक है, और याचना जी, है एक्जाम हो जाएगा हो जाएगा कोई दिक्कत नहीं है अगस्त में हो जाएगा पंदरा अगस्त है है ना पंदरा अगस्त में हो जाएगा जब भी हो जाए है ना एक्जाम के लिए नहीं अपन तो क्या करो दोस्तों तैयारी करती रहो नरंतर तैयारी बीच में लोगों न तैयारी बंद कर दी, मुले क्यों कर दी? मुले सर्た एक जाम तो अप क्या हो गया? कैंसिल हो गया ठीक है? तो इस परिकार से दोस्तो किसी भी परिकार से आपको कुछ नहीं करना है, लगे रहना है, है ना? और मैं तो बिल्कुल साथ हूँ कोई मिस नहीं सब किलास से बंद हो जाएए सेल्प स्टटी किलास से इस बंद नहीं होगी यह तो चलती रहेकी अप लोगों के लिए ठिक है बिलकुल ठिक है सभी सातियों को धनावाद और इसी प्रकार से जुड़े रहें शेयर करते रहें अपने मित्रों तक जिन भी सात्यों को एड़ीशन लेना है वो एड़ीशन जरूर लें ठीक है और अध्यन करते रहें और आज के इस वीडियो के लिए बस इतना ही सात्यों जै हिन